Welcome Friends, आज बेसिक क्लाश 12th स्टुडेंट के लिए आज में बहुत इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन करने जा रहा हूं जो कि आपके केरियर से जुड़ी हुई है वेरी इंपोर्टेंट न्यूज है जो कि आप आज से ही अगर यह मेरी बात आपने द्यान से सुनी तो जो भी स्टुडेंट्स बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं वो आज से पढ़ना सुरू कर देंगे ये इसलिए जरूरी है क्योंकि हम बहुत से अकवा में बहुत से न्यूज सुनकर खापी ज़्यादा कंट्यूज हो गए हैं सबसे ज़्यादा कंट्यूज हो गए हैं क्लास 12 इस्टुडेंट्स लेकिन एक सक्चाई में आपका ज्यादा समय नहीं लोगा आपको कड़ी सक्चाई बताने जा रहा हूं बस आप द्यान से सुने वो सक्चाई ये है कि आप दिल्ली बोर्ड जो CBAC बोर्ड है उसकी न्यूज आपने जरूर सुनी होगी वहां पर जो आपकी क्लास 10 का जो एक से कर दिया यानि क्लास 10 के इस्टूड जो स्कूल में उनके एक्जाम सुए हैं उसी आधार पर यहां से ही उनके मांक्स बेजे जाएंगे और उसी आधार पर उनका स्कूर लेवल बन जाएगा उनका रिजाइड प्रपेर हो जाएगा लेकिन क्लास 12 का जो एक्जाम है वह यानि CBSC पर जहां से पूरे नेशनल हमारे पूरे इंडिया के अधितर स्कूल CBSC से जुड़े हुए हैं राज्य बोर्ड अलगे CBSC बोर्ड अलगे एंद्रिय बोर्ड जिसे हम करते हैं वहां पर क्लास 12 का एक्जाम केंसिल क्यों नहीं किया गया जबकि क्लास 10 का उन्होंने केंसिल कर दिया इसके पीचे की वज़य यह है कि क्लास 12 की मार्क सीट से ही आपके फ्यूचर का डिशीजन होता है यानि प्लेज में जब आप एडिमिशन लेते हैं तो वहां पर कई सारी सीट्स होती हैं जो कि आपकी क्लास 12 की मार्क सीट की परसेंटेज के आधार पर आप का वहां पर एडिमिशन होता है अगर हमारी परसेंटेज कम है तो हमारा कई अच्छे स्कूल्स होते हैं और कई अच्छे कोर्स होते हैं उनमें हमारा सेलेक्शन नहीं हो पाता है डोनेशन देने के बाद के हमारा सेलेक्शन नहीं हो पाता है को लेजेज की बात है इसके अल गेलावा 12 की जो आपकी जो मार्क सीट है उसकी भी परसेंटेज वहां पर काउंट की जाती है इसके लावा जब आप नोकरी में जाते हैं चाहिए टीचर में या करके भी एस्टीची करके थर्ड ग्रेट टीचर में जाते हैं तो वहां भी आपके 12 की मार्क सीट जब आप कोंपिटीशन देते हैं वहां पर यूँ काउंट होते हैं यानि कि क्लाश 12 की मार्क सीट के आधार पर ही आपका आगे का फ्यूचर तय होता है अगर माली ये वहां पास लिखा हुआ आता है क्लास 12 की मार्ग शीट में जिसने दिन रात मेनत की पूरे 24 गंटे में से 18 गंटे 20 गंटे पड़ा एक बिल्कुल पूरे साल इधर-उदर डोलता रहा उसके भी लिखा हुआ आया है पास और वो जो टोपर था जो मेरिक प्राप्त करता उसके लिखा आया है पास क्या अंतर गया क्या आप इस रिजर्ट से संतुष्ट हो जाए गें आपने जिन रात क्या हो इस रिजर्ट से संतुष्ट हो जहेंगे ролic मेरी साफ before नहीं वह एई चाहेंगे की एक्जाम हो और हम हमारी कादले सिद्ध करें हमने बहुत मेनत किये नहीं तो आप और जो बिल्कुल नहीं पढ़ें उनमें अंदर भी क्या रजाएगा आप इतनी मेनत किये आप यही सोचें कि एक्जाम होना चाहिए और एक्जाम जब आगे केंजल नहीं हुआ तो यहां भी केंजलोंने की संभावन है बहुत कम है हाला कि परिश्क्रितिया भी अच्छी नहीं है लेकिन सरकार की यह इच्छा है यह मन्चा है कि बले ही बोर्ड टेंट नहों लेकिन गलत होना आवसे के यह स्टुडेंट्स के क गेर को उनके फ्यूचर को आगे जो लेकर जा रहे हैं वह वहां पर सबसे जादा इंपोर्टेंट चीज है वह क्लाश 12 की मार्क्सीट उस मार्क्सीट की मार्क्सीट की परसेंटेज जो उसने अच्यू की है वहां पर उसके जरते इसलिए आप लोगों को मेरी एकी करें अगर एक्जाम हुआ तो हमें टोपर बनना है हमें हमारी मार्क्सीट की परसेंटेज वास्तों में टोप ग्लास बनानी है और तब ही बनेगी जब हम ब्लेंग कंभी पड़ें लेकिन हमारी पड़ाय को कंटीनू रखें बंद ना होने दें यह आपने जो पड़ा है य इसी साल और आगे के साल जब आप पढ़ते जाएंगे आगे बढ़ते जाएंगे यह नोलेज तो आपको करनी है इसलिए पड़ाय बिल्कुल बनना करें और मैंने आपको एड़्वाइज दी इसे आप फोलो करें आपके चांसे एक्जाम कैंसल होने के बहुत कम हैं दस्री इसी हुई कि परिक्सा संभवी नहीं हुई वह बात अलगे बाकि क्लास तो एक्जाम होने के 100% चांसे मैंने आप लोगों को एड़्वाइज किया है सजेस्टिक किया है ताकि आप इसी भी गलत प्रेमे में ना रहें अगर मेरे सलाह अच्छे लगी हो तो आप बढ़ाय ज शेयर करें और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स थेंक्यू